हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं class 11 का थर्ड चैप्टर। यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है radius of an atom. Radius of an atom बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर हम एटॉमिक रेडियस के बारे में डिस्कस करते हैं और पीरियोडिक टेबल में ये ट्रेंड कैसे चेंज होता है इसे समझते हैं। तो iitjee और नीट के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और आज हम रेडियस ऑफ एन एटम पर कुछ ऐसे भी क्वेश्चंस करेंगे जो एग्जाम में आते हैं और बहुत ही बेसिक होते हैं जिसे बच्चे छोड़ देते हैं और फिर वो एग्जाम्स में फंस जाते हैं। तो आज हम radius of an atom start करने वाले हैं। vyutpatti की ई पाठशाला में मैं प्रिया सिंह आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं रेडियस ऑफ एन एटम। चलिए डिस्कस करते हैं रेडियस ऑफ एन एटम के बारे में। तो देखिए, classification of elements and periodicity in properties में आज हम डिस्कस करेंगे रेडियस। तो रेडियस क्या होता है, आइए उसे समझते हैं। तो रेडियस, रेडियस में हम पहला चीज देखने वाले हैं कि the atomic radius of atoms generally decreases from left to right across a period. यहां पर हमें क्या समझ में आता है कि जब हम पीरियोडिक टेबल में लेफ्ट से राइट की ओर मूव करते हैं, जब हम लेफ्ट से राइट की ओर मूव करते हैं अपने पीरियोडिक टेबल में, तो रेडियस डिक्रीज होता है। तो रेडियस डिक्रीज होता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, हमने बेसिक क्लास टेंथ में पढ़ा है कि अगर पीरियोडिक टेबल में हमें रेडियस के ट्रेंड के बारे में बताया गया था, जहां पर हमने समझा था कि लेफ्ट टू राइट हम जाते हैं तो radius of an atom decrease करता है। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन ये है कि यहां पर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स इंक्रीज होता है, यहां पर न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होता है, न्यूक्लियर चार्ज इंक्रीज होता है। यही रीजन है कि radius of an atom left to right decrease होता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। अब नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं कि क्या है। नेक्स्ट स्लाइड पे हम देखते हैं कि the atomic radius of atom generally increases from top to bottom. इसका मतलब क्या है कि जब पीरियोडिक टेबल में हम बच्चों हम देखते हैं कि पीरियोडिक टेबल में जब हम ग्रुप वाइज, ग्रुप वाइज मतलब आपने पढ़ा है group 1, group 2, group 13, group 14, group 15, group 16, ये सभी आप जानते हो। तो हम देखते हैं कि ग्रुप 1 की अगर बात करें यहाँ, तो हम देखते हैं कि लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, इन सभी के केस में जब हम डाउन टू द ग्रुप आते हैं तो radius of an atom increase होता है। इसका रीजन क्या है? इसका रीजन है कि अगर आप लिथियम की बात करो तो यहाँ पर नंबर ऑफ शेल्स इंक्रीज होता है। जैसे हम देखते हैं कि टू कॉमा वन, यहाँ पर हम जानते हैं कि यहाँ पर जो नंबर ऑफ शेल्स है टू है। यहाँ पर फर्स्ट में टू इलेक्ट्रॉन एंड सेकंड में वन इलेक्ट्रॉन। यहाँ पर एन, यहाँ पर शेल जो है हमारे पास टू है, तो यहाँ पे हमने लिखा, यहाँ पे लिथियम के केस में यहाँ पे जो शेल मिला है हमें दो मिला है। बात करते हैं सोडियम की। सोडियम को हम कैसे देखते हैं, टू एट कॉमा वन। अगर इसकी बात करें तो हम देखते हैं कि इसके पास टोटल तीन शेल होते हैं। इसका मतलब कि यहाँ पर size of an atom increase होगा। तो देखिए यहाँ पर जो शेल का नंबर है वो थ्री है। इट मीन्स कि radius of an atom increases down to the group. तो बच्चों अब इस पर हम कुछ बेस्ड क्वेश्चंस करेंगे जो बहुत ही ज्यादा बेसिक है। तो आइए देखते हैं कि उस क्वेश्चंस को हम कैसे सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट स्लाइड पे अब देखिए यहाँ पे the atomic radius of an atom generally increases from top to bottom. हमने देखा कि लिथियम के पास दो शेल है, जबकि इन केस ऑफ सोडियम उसके पास तीन शेल है। इट मींस कि नंबर ऑफ शेल इंक्रीज हो रहा है, मतलब रेडियस एटम का इंक्रीज हो रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम देखते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपसे क्वेश्चन पूछा गया है कि यहाँ पर बताइए कि क्लोरीन का रेडियस क्या होगा। आप वीडियो को थोड़ा पॉज करिए और फिर इसके आंसर को कैलकुलेट करने की कोशिश करिए। तो आप क्वेश्चन में क्या देख रहे हो? क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है कि the single covalent radius of phosphorus is 0.11 nanometre, what will be the covalent radius of chlorine. तो बच्चों यहाँ पे हमें क्या समझना है कि क्लोरीन का जो रेडियस है वो फास्फोरस के रेडियस से ज-, छोटा होगा कि बड़ा होगा। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। हम देखते हैं यहाँ पर कि अगर आप अपने पीरियोडिक टेबल को देखो तो आप देख सकते हो यहाँ पर नाइट्रोजन, फास्फोरस, उसके बाद आपका आता है oxygen, sulphur, fluorine and chlorine. यहाँ पर पीरियोडिक टेबल को अगर हम देखें तो जब हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं तो एटॉमिक साइज डिक्रीज होता है, एटॉमिक साइज डिक्रीज होता है। इट मींस कि क्लोरीन का जो साइज होगा वो फास्फोरस से छोटा होगा। तो यहाँ पर आंसर आप बता सकते हो कि यहाँ पर अब आंसर क्या है। तो आइए देखते हैं इसका आंसर।
तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर है कि क्लोरीन का साइज फास्फोरस के साइज से छोटा होगा। तो आइए देखते हैं। तो स्क्रीन पे आप देख सकते हैं कि the answer is option A and smaller than phosphorus. Then हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि the correct order of increasing atomic radius of the following statement. हमारे पास एलिमेंट क्या-क्या है उसे देख लेते हैं। हमारे पास एलिमेंट है ऑक्सीजन, कार्बन, सल्फर, सेलेनियम। तो आइए देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। इस क्वेश्चन में भी हम सबसे पहले पीरियोडिक टेबल को लिखेंगे और आपको बच्चों पीरियोडिक टेबल बहुत अच्छे से याद होना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर हमारे पास जो एलिमेंट्स दिए हैं ऑक्सीजन है, कार्बन है, सल्फर है और सेलेनियम है। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, हमें पीरियोडिक टेबल को देखना है कि कैसे पीरियोडिक टेबल में इनका पोजीशन क्या है। तो सबसे पहले देखिए कि ऑक्सीजन, सल्फर और सेलेनियम एक ग्रुप से आते हैं। उसके पहले यहाँ पर आता है कार्बन, सिलिकॉन, नाइट्रोजन, फास्फोरस। इसका मतलब कि अगर हम लेफ्ट टू राइट जाते हैं पीरियोडिक टेबल में तो रेडियस डिक्रीज होता है, रेडियस डिक्रीज होता है। मतलब यहाँ पर जो ऑक्सीजन का साइज है वो कार्बन से छोटा होगा। पर बात करें अगर हम डाउन टू द ग्रुप आते हैं तो radius of an atom increase होता है। इसका मतलब कि सेलेनियम का साइज सबसे बड़ा होगा। तो यहाँ पर हमें क्या समझ में आया कि सेलेनियम का साइज सल्फर से और फिर यहाँ पर बड़ा होगा ऑक्सीजन से। तो अगर हम यहाँ बात करें तो हमें क्या समझ में आता है कि सबसे छोटा हमारा यहाँ पर ऑक्सीजन होगा। अगर हम अपने सारे ऑप्शंस को देखें तो आप देख सकते हैं कि ऑप्शन बी और सी में यहाँ पर हमें क्लियरिटी है, यहाँ पर हमें समझ में आ रहा है कि ऑक्सीजन का साइज सबसे छोटा जहाँ होगा वो हमारा आंसर होगा। तो आइए देखते हैं इसके आंसर को। Then option B is correct. The reason, यहाँ पर रीजन क्या है कि ऑक्सीजन का साइज कार्बन से छोटा है जबकि सेलेनियम का साइज सबसे बड़ा होगा डाउन टू द ग्रुप। तो यहाँ पर बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाएँगे। तो ऐसे कंफ्यूजन को हम कैसे दूर कर सकते हैं, आपको अपने आंसर को एलिमिनेट मेथड के थ्रू फाइंड करना है। इट मींस कि आपको उस आंसर को निकालना है जो बाकी सारे आंसर्स को एलिमिनेट कर दे और आपको करेक्ट आंसर दे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पर ट्रेंड को कभी आगे पीछे ट्रेंड होने के कारण बच्चे कंफ्यूज हो जाएँगे। तो इट विल बी बेटर कि आप पूरे पीरियोडिक टेबल को अच्छे से ध्यान से याद रखें और कैसे हम अपने रेडियस को फाइंड कर सकते हैं डाउन टू द ग्रुप और लेफ्ट टू राइट में। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं।
अब नेक्स्ट प्रॉब्लम में आपसे पूछा जा रहा है कि the correct order of increasing radius of the element silicon, aluminium, sodium and phosphorus. तो यहाँ पर हम सबसे पहले सारे एलिमेंट्स को लिख लेते हैं। तो यहाँ देखिए बच्चों, आपको जो एलिमेंट्स दिया गया है वो है silicon, aluminium, then sodium and phosphorus. तो यहाँ पर सिलिकॉन और फास्फोरस, मतलब यहाँ पर अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो फास्फोरस का साइज सिलिकॉन से छोटा होगा, यहाँ पर फास्फोरस का साइज सिलिकॉन से छोटा होगा, क्योंकि लेफ्ट टू राइट हम जाते हैं तो radius of an atom decrease होता है। यहाँ पर सोडियम और एल्यूमिनियम की बात करते हैं तो बोरॉन एल्यूमिनियम, मतलब एल्यूमिनियम का साइज सिलिकॉन से बड़ा होगा, तो यहाँ पर एल्यूमिनियम का साइज सिलिकॉन से बड़ा होगा। और हम जानते हैं कि सोडियम हमारा सबसे फर्स्ट ग्रुप, ग्रुप वन में आता है, तो ये सबसे बड़ा एलिमेंट होगा। तो सोडियम यहाँ पे सबसे बड़ा एलिमेंट होगा और सबसे छोटा एलिमेंट होगा हमारा फास्फोरस। तो यहाँ ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट होगा। तो आप देख सकते हो कि ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट है, क्योंकि यहाँ पर सोडियम सबसे लार्जेस्ट रेडियस है और फास्फोरस का सबसे स्मॉल। रीजन क्या है कि लेफ्ट टू राइट जाएँगे तो साइज डिक्रीज होता है और डाउन टू द ग्रुप आते हैं तो साइज इंक्रीज होता है। अब देखिए यहाँ पर हमने क्या देखा कि डाउन टू द ग्रुप आते हैं तो साइज इंक्रीज होता है और लेफ्ट टू राइट जाने में साइज डिक्रीज होता है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें पूछा जा रहा है कि the correct order of atomic ionic radii. तो यहाँ पर देखिए आपको जो एलिमेंट्स दिए हुए वो क्या-क्या हैं, हम लिख लेते हैं यहाँ पर सारे एलिमेंट्स को। तो यहाँ पर हमने देखा कि यहाँ पर आपको जो एलिमेंट्स दिए गए हैं वो ट्रांजिशन सीरीज के हैं। यहाँ पर जो आपको ट्रांजिशन सीरीज के एलिमेंट्स दिए गए हैं और ट्रांजिशन सीरीज में हम देखते हैं scandium, titanium, vanadium, chromium. Left to right हम जाएँगे पीरियोडिक टेबल में, लेफ्ट टू राइट, तो यहाँ पर साइज ऑफ एन एटम मतलब रेडियस यहाँ पर डिक्रीज करेगा। तो यहाँ पर अगर लार्ज साइज की बात करें तो स्कैंडियम का साइज बड़ा होगा और क्रोमियम का साइज छोटा होगा। तो यहाँ पर हमारा ऑप्शन, अब बता सकते हो कि हमारा यहाँ ऑप्शन क्या है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ऑप्शन ए हमारा करेक्ट होगा। होपफुली आपको ये लेक्चर समझ में आ रहा है और रेडियस ऑफ एन एटम कैसे फाइंड करना है और कैसे इसके प्रॉब्लम्स को करना है हम समझ पा रहे हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं।
यहां पर हम बात करेंगे टाइप्स ऑफ रेडियस की। टाइप्स ऑफ रेडियस कितने तरह के होते हैं, तो आप देख सकते हो स्लाइड पे टाइप्स ऑफ रेडियस तीन टाइप के होते हैं, covalent radius, metallic radius and Vanderwaals radius. तो आइए डिस्कस करते हैं कि ये तीनों क्या होते हैं। तो चलिए कोवैलेंट रेडियस से स्टार्ट करते हैं। कोवैलेंट रेडियस क्या होता है? कोवैलेंट रेडियस कोवैलेंट कंपाउंड से आता है। तो आइए देखते हैं कि कोवैलेंट रेडियस क्या होता है। कोवैलेंट रेडियस में हम बात करेंगे कि कोवैलेंट रेडियस में यहां पर हम एग्जांपल लेंगे, कोवैलेंट रेडियस में हम एग्जांपल लेंगे क्लोरीन मॉलिक्यूल का। क्लोरीन मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन कैसे होता है? क्लोरीन मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन इस तरह होता है। यहां पर क्लोरीन क्लोरीन के बीच में सिंगल बॉन्ड होता है। एक क्लोरीन का एटम दूसरे क्लोरीन के एटम से ओवरलैप करता है। इन दोनों के इंटरन्यूक्लियर डिस्टेंस, इन दोनों के न्यूक्लियस के बीच में जो डिस्टेंस होगा, यहां पे देख सकते हो, इन दोनों के बीच में जो डिस्टेंस होगा इसे हम डी बोलते हैं। और अगर रेडियस की बात करें तो यहाँ r is equal to D by two होगा। एक्सपेरिमेंटल जो वैल्यू हमें मिली थी, डी की जो एक्सपेरिमेंटल वैल्यू हमें मिली थी 198 पिकोमीटर थी। तो यहां पर अगर आपसे रेडियस पूछा जाए एक सिंगल क्लोरीन एटम का, तो वो होगा 99 पिकोमीटर। तो यहां पर हमें क्या समझ में आया कि दो डिफरेंट क्लोरीन के एटम जब Cl2 का फॉर्मेशन करते हैं तो Cl2 molecule form होता है, दो डिफरेंट क्लोरीन एटम वो इस तरह यहां पर Cl2 molecule का फॉर्म करते हैं, ओवरलैपिंग होता है। यहाँ पे देख सकते हैं कि ओवरलैपिंग है, ये पार्ट आप देख सकते हो कि यहाँ पर ओवरलैपिंग हुआ है, यहाँ पर ओवरलैपिंग हुआ है। तो इस तरह हमने समझा कि कोवैलेंट रेडियस में हम Cl2 का एग्जाम्पल लेते हैं। आप स्क्रीन को पॉज करिए और इस वैल्यू को नोट करिए क्योंकि ये एक्सपेरिमेंटल वैल्यू है। और यहाँ पर हम देखते हैं कि यहाँ पे ओवरलैपिंग हुआ है एटम्स के बीच में और कोवैलेंट बॉन्ड बना है, कोवैलेंट बॉन्ड बना है, इसलिए हम फाइंड कर रहे हैं कोवैलेंट रेडियस। आगे देखते हैं Metallic Radius क्या होता है। Metallic Radius में, Metallic Radius में हम मेटल्स की बात करते हैं। तो आइए देखते हैं कि Metallic Radius क्या होता है।
तो स्टूडेंट हमने कोवैलेंट रेडियस में क्या देखा कि दो डिफरेंट क्लोरीन के एटम एक दूसरे के साथ कोवैलेंट बॉन्ड बनाते हैं और उसके बाद Cl2 molecule का फॉर्मेशन हुआ। लेकिन अगर मैं बात करूं Metallic Radius की, बात करूं मैं Metallic Radius की, अब मान लीजिए कि आपके पास एक आयरन की रॉड है, तो उस आयरन के रॉड में क्या एक सिंगल एटम होगा? जी नहीं। क्या आयरन की रॉड एक सिंगल एटम ऑफ आयरन से बनी होगी? नहीं, वहां पे बहुत सारे आयरन के एटम्स होंगे। तो वहां पर हम कैसे समझेंगे कि हमें सिंगल एटम का रेडियस कैसे फाइंड करना है? तो आइए देखते हैं, एक एग्जांपल देखते हैं। यहां पर मान लीजिए कि आपके पास आयरन का रॉड है, यहां पर ये सभी आयरन के रॉड, इस आयरन के रॉड में डिफरेंट बहुत सारे Fe के एटम्स एक दूसरे से कंबाइंड है। किस फॉर्म में कंबाइंड है? इस फॉर्म में कंबाइंड है। आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत सारे आयरन के एटम कंबाइंड होंगे दूसरे दूसरे आयरन के एटम से। यहाँ पर जैसे हमने एग्जाम्पल लिया, यहाँ पर हम एग्जाम्पल ले रहे हैं कॉपर का। यहाँ पर देखिए हमने कॉपर का एग्जाम्पल लिया, दो डिफरेंट कॉपर के एटम एक दूसरे से कंबाइंड है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये एज पर कंबाइंड है, एज पर जस्ट बहुत ही लास्ट में उसके कॉर्नर से वो, जैसे दो डिफरेंट कॉपर के एटम वो एक दूसरे से इस तरह कंबाइंड है। जबकि हमने क्लोरीन में क्या देखा था, क्लोरीन में हमने देखा था कि वो इस तरह कंबाइंड है। यहाँ हमें क्या समझ में आता है, यहाँ पर हमें समझ में ये आता है कि यहाँ पर जो रेडियस निकलेगा वो हमारे कोवैलेंट रेडियस से बड़ा होगा। कैसे? यहाँ पर दोनों के न्यूक्लियस के बीच का जो डिस्टेंस है उसको हमने d बोला और यहाँ पे रेडियस क्या हो गया, d by two. यहाँ पे जो हमें एक्सपेरिमेंटल वैल्यू मिली है वो आई थी d की 256 नैनो पिकोमीटर। तो ये हमें मिली थी ये वैल्यू। तो यहाँ पर हम d की वैल्यू निकाल सकते हैं 256 डिवाइडेड बाई 2 करके। तो ये चीज हमें समझ में आ गई। लेकिन बच्चों यहाँ पर हमें ये चीज भी कंक्लूड करनी है कि जो Metallic Radius होता है वो कोवैलेंट रेडियस से बड़ा होता है। तो आइए इसको देखते हैं कि कैसे हम इसे समझ सकते हैं ड्राइंग के या डायग्राम के रिप्रेजेंटेशन से। तो आइए देखते हैं इसे। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हम देखेंगे कि कैसे कोवैलेंट रेडियस, Metallic Radius और Vanderwaals Radius में कौन बड़ा होगा, किसका रेडियस बड़ा होगा और किसका रेडियस छोटा होगा। तो यहाँ पर हमें समझ में आता है कि अगर हम कोवैलेंट रेडियस की बात करें तो दो डिफरेंट क्लोरीन के एटम एक दूसरे से ओवरलैप करते हैं, शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है, कोवैलेंट बॉन्ड बनता है और यहाँ पर दो डिफरेंट क्लोरीन के एटम एक दूसरे के साथ इस तरह बॉन्ड का फॉर्मेशन करते हैं। तो यहाँ पर जब हम रेडियस निकालते हैं तो हमने देखा कि यहाँ पे डी बाई टू है, जो वैल्यू हमने कैलकुलेट आप कर सकते हो। बात करते हैं Metallic Radius की। हमने क्या देखा कि डिफरेंट कॉपर के एटम जब एक दूसरे के साथ मेटालिक बॉन्ड बनाते हैं किसी भी, अ, किसी भी वस्तु, मतलब किसी भी, अ, अ, किसी भी थिंग्स में, तो वहाँ पर हमें क्या समझ में आता है कि वो डिफरेंट एटम एक दूसरे से इस तरह मेटालिक बॉन्ड बनाते हैं, वो एक दूसरे से जस्ट उसके एज पर अटैच होते हैं। तो ये चीज हमें क्लियर होती है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें तो हमें समझ में आता है कि कोवैलेंट रेडियस छोटा होगा जबकि Metallic Radius बड़ा होगा कोवैलेंट रेडियस के कंपैरिजन में। तो ये चीज हमें क्लियर हुई है। आगे देखते हैं तो यहाँ पर हमें समझ में आता है कि Metallic Radius बड़ा होगा। बात करते हैं Vanderwaals radius की। Vanderwaals radius एक स्पेशल केस है, यहाँ पर ये सिर्फ नोबल गैसेस के लिए होता है। तो यहाँ पर इस चीज को याद रखना कि यहाँ पर helium, neon, argon, krypton, xenon के केस में ही सिर्फ Vanderwaals radius लगता है, क्योंकि ये सारे एलिमेंट्स जो होते हैं वो सिंगल एटम होते हैं, सिंगल एटम के होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि helium, neon, argon single atom के होते हैं, यहाँ पर ये सिंगल एटम के होते हैं। तो किसी सिंगल एटम को पकड़कर उसका रेडियस फाइंड करना इतना इजी नहीं होता है। तो यहाँ पर क्या किया जाता है कि दो हीलियम के एटम या दो नियॉन के एटम या आर्गन के एटम को एक दूसरे के पास नियरेस्ट डिस्टेंस पे लाया जाता है। जैसे यहाँ पर हमने लिया, मान लीजिए कि यहाँ पर नियॉन के टू एटम्स हैं, यहाँ पर नियॉन के टू एटम्स हैं और यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि इनको नियरेस्ट डिस्टेंस पे लाया गया है और इन दोनों के, के बीच में जो न्यूक्लियस के बीच से जो डिस्टेंस है वो d है। तो यहाँ पर r is equal to d by two है। तो यहाँ पर हमें क्या समझ में आता है कि Vanderwaals radius Metallic Radius covalent radius से भी बड़ा होता है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अगर आपसे कोई पूछे कि बताइए लिथियम और नियॉन में किसका रेडियस बड़ा होगा, तो आपको बोलना है कि नियॉन का रेडियस बड़ा होगा। यहाँ पर नियॉन का रेडियस, क्योंकि यहाँ पे वैंडरवाल रेडियस है और लिथियम के केस में यहाँ पर कोवैलेंट रेडियस है, जबकि यहाँ पर वैंडरवाल रेडियस है। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस बहुत आते हैं जहां पे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, तो आपको याद रखना है कि ग्रुप 18 में सिर्फ और सिर्फ आपका वैंडरवाल रेडियस लगता है, जबकि ग्रुप 1 से लेके ग्रुप 17 तक हम कोवैलेंट रेडियस की बात करते हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। होपफुली कि आपको ये लेक्चर अच्छा लगा हो, अच्छे से समझ में आया हो। आप इसे बताइए कि आपको ये लेक्चर कैसा लगा हमारे कमेंट सेक्शन में, और ये भी बताइए कि आपको क्या ये लेक्चर अच्छे से समझ में आ पा रहा है और रेडियस को निकालने में आपको और क्या डिफिकल्टी होती है, आप हमें जरूर बताइए। होपफुली आपका दिन अच्छा हो। Thank you so much.